chhatrapati shivaji maharaj हमारे भारत में समय समय पर कई वीर और महान पुरुषों ने जन्म लिया है। उन्हीं में से एक थे chhatrapati shivaji maharaj, जिन्होंने अपना पूरा जीवन मानवता की रक्षा करने और देश में मराठा साम्राज्य की स्थापना करने में समर्पित कर दिया था। वह एक ऐसे योद्धा थे जिन्होंने भारतीय जनता को मुगल शासकों के अत्याचारों से मुक्त करवाया था। उन्होंने मुगल शासकों का साहसी पूर्वक सामना कर मराठा साम्राज्य की स्थापना की थी। भारत भूमि shivaji जैसे महान shivaji maharaj जैसे महान योद्धाओं के जन्म से गौरवान्वित हुई है। भारत के वीर और महान सपूत shivaji maharaj का असली नाम shivaji भोसले था, जो कि माता शिवाई देवी की परम भक्ति। ऐसा कहा जाता है कि shivaji राजे भोसले पत्नी जीजाबाई और पुत्र shivaji maharaj के सुरक्षा की और उनकी देखरेख की जिम्मेदारी दादोजी कोंडदेव इनके मजबूत कंधों पर छोड़ी थी और सेनापति को अपनी जिम्मेदारी को निभाने के लिए कर्नाटक चले गए। वहीं कोंडदेव जी ने shivaji maharaj को हिंदू धर्म की शिक्षा देने के साथ साथ युद्ध कला, घुड़सवारी और राजनीति के बारे में बहुत कुछ सिखाया और उसके बाद जीजाबाई ने अपने पुत्र shivaji का लालन पालन किया। इसलिए shivaji अपनी माता के बेहद करीब थे। माता जीजाबाई की बदौलत ही shivaji को एक वीर, कुशल और पराक्रमी प्रशासक बनने में मदद मिली थी। उनकी माँ ने बचपन से ही उनके अंदर राष्ट्रभक्ति और नैतिक चरित्र के ऐसे बीज बो दिए थे जिनकी अपने जीवन के उद्देश्य को हासिल करने में सफल होते चले गए। कई मुगल निजामों को पराजित कर मराठा साम्राज्य की नींव रखी। इसके साथ ही उन्होंने shivaji maharaj को समाज के कल्याण के प्रति समर्पित रहने और महिलाओं के प्रति सम्मान की भावना का विकास किया था। यही नहीं, राष्ट्र माता जीजाबाई ने अपने बुद्धिजीवी पुत्र की क्षमता को समझकर उन्हें हिंदू धर्म के महाकाव्य रामायण और महाभारत की वीरता की कहानियां सुनाई, जिससे उनके अंदर मर्यादा, धैर्य, वीरता और धर्मनिष्ठा जैसे गुणों का भलीभांति संचार हुआ। इसके अलावा उन्होंने shivaji maharaj का नैतिक संस्कारों की शिक्षा भी दी। shivaji maharaj के अंदर मुगल शासकों के महाराष्ट्र को आजाद करवाने की प्रबल इच्छा उनकी माता जीजाबाई ने प्रकट की थी। यही नहीं, जीजाबाई ने अपने प्रिय पुत्र shivaji maharaj को आत्मरक्षा, तलवारबाजी, भाला चलाने की कला और युद्ध कला की शिक्षा देकर उन्हें युद्ध कला में निपुण बनाया। chhatrapati shivaji maharaj अपनी माता जीजाबाई के अत्यंत प्रभावित थे। उन्होंने अपनी माँ जीजाबाई के मार्गदर्शन से ही मराठा साम्राज्य और हिंदू स्वराज की स्थापना की थी। इसके साथ ही एक महान और परमवीर शासक की तरह ही अपने नाम का सिक्का चलाया। वहीं आपको बता दें कि मराठा साम्राज्य के महान शासक shivaji अपनी जीवन की सभी कामयाबी का श्रेय अपनी माता जीजाबाई को ही देते हैं। भारत के वीर सपूत और मराठा साम्राज्य के संस्थापक chhatrapati shivaji maharaj बचपन से ही काफी तेज प्रख और विलक्षण प्रतिभा के धनी थे। वे दिमाग से इतने तेज थे कि किसी चीज को एक बार बताने से ही अपनी अच्छी तरह सीख लेते थे। यही वजह थी कि वह युद्ध कला में बचपन से ही निपुण थे। उन्होंने अपने बचपन में ही तलवारबाजी, अस्त्र शस्त्र चलाना, घुड़सवारी करना सीख लिया था। उन्होंने बचपन से ही अपने बहादुर माता बहादुर माता जीजाबाई ने भी जो बताया और उन्हें पूरी लगन और मेहनत के साथ सीखा था। इसके साथ ही उन्होंने राजनीतिक शिक्षा का भी बोध किया था।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।